TDS बहुत सारे चेंजेस हैं, एक एक करके सारे करेंगे, पर सबसे इंपॉर्टेंट वाला जो यहां आता है वो ये है। हमने ये पूरी लिस्ट करी, या आपने जहां से भी पढ़ी आपने पूरी लिस्ट पढ़ी ऑफ कौन से सेक्शन में कौन से अमाउंट पे कितना Rates of TDS है, कितना मिनिमम अमाउंट से ज्यादा होगा तो TDS कटेगा, and the more important word कौन काटेगा। So if I go and have a look at individuals, आपको पता है इंडिविजुअल्स और HUFs अगर करंट ईयर में कोई भी पेमेंट कर रहे हैं, करंट ईयर में, सो प्रीवियस ईयर में कोई भी पेमेंट कर रहे हैं, हम देखते थे कि इससे पिछले साल में immediately preceding year, I am writing it down slowly, immediately preceding previous year में, और वर्ड था if covered by 44AB, यानी अगर उनको tax ऑडिट कराना है तो उनको करंट ईयर में कई सेक्शंस में TDS काटना पड़ता था। हाँ, कुछ ऐसे सेक्शंस थे जहां पर जैसे 192 है सैलरी का आ गया, आपका 195 है नॉन रेजिडेंट्स की पेमेंट का हो गया, या आपका 194 IA है, है ना, कुछ ऐसे सेक्शंस है 194 E है। So I am not doing the entire list. वहां पर उसको पूरा इंडिविजुअल और HUF को TDS काटना ही काटना होता था, चाहे वो 44AB में कवर्ड है या नहीं है। पर उनके बारे में मैं यहां पढ़ा नहीं रहा हूं, मैं सिर्फ ये बता रहा हूं कि जहां जहां ये लिखा था, I repeat again, जहां जहां ये लिखा था कि इंडिविजुअल और HUF को TDS तब काटना है अगर वो इमीडिएटली प्रीसीडिंग ईयर में 44AB में कवर्ड है, ये लाइन हटा दी। क्यों हटाई? अब देखो 44AB में बहुत सारे प्रोविजन हो गए। एक है टर्नओवर 1 करोड़ का, दूसरा है रिसीट्स 50 लाख का, फिर 44AD में जो आ रहे हैं उनके लिए ये हो गया 200 लाख। फिर जिनका बिजनेस है, जिनका बिजनेस है और उनकी रिसीट्स मैंने आपको बोला 95%, तो उनके लिए हो गया 5 करोड़। प्रोफेशनल्स के लिए तो 50 लाख ही रहा, ये बिजनेस वालों के लिए चेंज हो रहा है। 44AD में 2 करोड़ हो गया, बिजनेस जिसका है आपकी कैश की रिसीट्स एंड कैश के एक्सपेंडिचर्स are less than और इक्वल टू 5%, तो आपका 5 करोड़ हो गया। अब कहने का मतलब यह है आपको tax ऑडिट नहीं कराना समझ में आती है, पर आपको TDS नहीं काटना है। 5 करोड़ की टर्नओवर है, 2 करोड़ की टर्नओवर है, इंप्लॉइज होंगे जो आपके लिए काम कर रहे होंगे, तो गवर्नमेंट ने क्या किया, गवर्नमेंट ने बोला भाई TDS के लिए 44AB का कंडीशन नहीं है, अगर आपकी टर्नओवर 1 करोड़ से ज्यादा है या आपकी रिसीट्स 50 लाख से ज्यादा है तो आपको अब TDS काटना पड़ेगा एज एन इंडिविजुअल और HUF. इससे फर्क क्या पड़ा? अगर हम बात करें प्रीवियस ईयर 19-20 में और मैं बात करूं 20-21 में, let us see what is the difference. अगर एक इंडिविजुअल है जो 44 ए डी में कवर्ड है, जिनकी टर्नओवर 150 लाख है, 2 करोड़ से कम है, ये 44 ए बी में कवर्ड है। इन्होंने इन्होंने कोई पेमेंट करी, लेट अस से पेमेंट करी फॉर इंटरेस्ट। अब इंटरेस्ट के सेक्शन में 194 ए में इनको TDS तब काटना है अगर वो इमीडिएटली प्रीसीडिंग ईयर में tax ऑडिट में आते हैं। I am assuming इनकी ये टर्नओवर प्रीसीडिंग ईयर की है। अब ये tax ऑडिट में आते नहीं है क्योंकि ये 44 एडी में आ रहे हैं, तो इनको TDS नहीं काटना था। अब क्या हो गया, अब इमीडिएटली प्रीसीडिंग ईयर में टर्नओवर 1 करोड़ से ज्यादा इनको TDS काटना है, चाहे इनको tax ऑडिट नहीं कराना और चाहे ये प्रिजम्पटिव इनकम में आ रहे हैं। तो समझिए the difference now is that वो कहते हैं TDS काटने के लिए हम केवल देखेंगे 1 करोड़ और 50 लाख, आप tax ऑडिट करवा रहे हैं नहीं करवा रहे हैं उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। Now keep this in mind for all the sections of TDS because this is a very important small but a very very important amendment. क्योंकि ये साल Covid का साल था and because government has given a relief, so now specifically only for the year 2021, केवल 2021 पे क्या किया गवर्नमेंट ने, एक reduction in rate of TDS दिया for all payments from 14th May to 31st of March. अच्छा, अब इसको बड़े ध्यान से सुनना मेरी बात, यानी 14 मई से लेके 31 मार्च 21 तक, 14 मई 20 से लेके 31 मार्च 21 तक जो भी पेमेंट हुई उसमें रेट्स का 25% का रिडक्शन दे दिया, 25% का रिडक्शन दे दिया। फॉर एग्जांपल अगर 193 का रेट 10% है तो 7.5 हो गया, 194 का 10 है 7.5 हो गया, 194 ए का 10 है 7.5 हो गया, 194 सी का 1% था तो 0.75 हो गया, 2% था तो 1.5 हो गया, डी 5 था 3.75 हो गया। ये अभी हमने नहीं करे हैं। 194 जी में 5 था, 5 था। सो उस तरीके से आप समझ के चलेंगे कि जितने रेट्स थे सब में 25% का रिडक्शन हो गया। I hope that part is very very clear to you. ठीक होगी बात? तो आप लोग याद रखेंगे कि अगर जो पेमेंट हो रही है वो इस दौरान हो रही है, यानी आपको अपडेट इस साल 2021 का सवाल जब आएगा तो आपको देखना है फर्स्ट अप्रैल 20 से लेके 13 मई 20 तक जो पेमेंट हुई उस पर नॉर्मल रेट्स हैं, उसके बाद सीधा याद रखो 25% का रिडक्शन हो जाएगा। मैं अपने जितने क्वेश्चंस कराऊंगा मैं नॉर्मल रेट्स लेके कराऊंगा। हाँ, जब ICAI के क्वेश्चंस करेंगे तो हम देखेंगे ये 25% रिडक्शन, क्योंकि मैं सारी जगह सेक्शन का रेट लेके आपको क्वेश्चन कराऊंगा। Is that part clear to you? ठीक है।
Now we looking at 194A। क्या कहता है? Where interest income credited or paid by a cooperative society to a member or to any other cooperative society, TDS नहीं कटता था। अगर कोऑपरेटिव बैंक है बेटा, तो बैंक जब डिपॉजिट पे, एफडी पे या आरडी पे पे करते थे तो उस पे TDS कटता था एज नॉर्मल। वही आपको पता है, if the amount exceeded the specified limits of 40,000 then उस पे TDS कटता था और है। सो कोऑपरेटिव बैंक यानी एक बैंक या तो कंपनी बनी हुई है या एक बैंक को कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाया हुआ है। So the incorporation is either a company or a cooperative society, the rules remain the same. However कोई और कोऑपरेटिव सोसाइटी अगर अपने मेंबर से डिपॉजिट ले लिया, बैंकिंग बिजनेस में नहीं है, अपने मेंबर से डिपॉजिट लिया और ब्याज दिया, उस पर TDS नहीं कटता था। या किसी और कोऑपरेटिव सोसाइटी को ब्याज दिया, उस पर TDS नहीं कटता। नाउ अंडरस्टैंड, जब फर्म पार्टनर्स को इंटरेस्ट पे करती है, जब फर्म पार्टनर्स को, इसको भी ध्यान से कर लेते हैं। तो we say when a firm pays salary, bonus, commission और इंटरेस्ट टू द पार्टनर्स, अब इस पे TDS 192 में नहीं है और यहां पर TDS 194A में नहीं है। The only case could be where the partner is a non resident, तो उस पे TDS अंडर सेक्शन 195 कटेगा। तो ये हो गया फर्म टू द पार्टनर्स। अब आई बात cooperative society to its members, to members और टू अनदर कोऑपरेटिव सोसाइटी, किसी और कोऑपरेटिव सोसाइटी से उन्होंने कोई लोन लिया और उस पर इंटरेस्ट दिया, इस पे कोई TDS नहीं होता था up till Finance Act 20 came in and spoiled the fun a little. कहते हैं अगर टोटल सेल्स, ग्रॉस रिसीट्स और turnover of the cooperative society is more than 50 crore rupees during the immediately preceding financial year and the amount of interest or the aggregate amount of such interest during the year is more than 50,000 rupees in case of payee being senior citizen and 40,000 in case of any other case, then TDS काटना है। सो अभी कोऑपरेटिव सोसाइटी मेंबर्स को दे रही हैं, कोऑपरेटिव सोसाइटी की दो बात होगी। तो द पेयर कोऑपरेटिव सोसाइटी की इमीडिएटली प्रीसीडिंग ईयर में टर्नओवर जो है वो 50 करोड़ से ज्यादा है, प्लस जो इंटरेस्ट पे हो रहा है करंट ईयर में 50,000 से ज्यादा है फॉर सीनियर सिटीजन और 40,000 से ज्यादा है फॉर अदर, तो अब इनको TDS काटना पड़ जाएगा। But this is only for large cooperative societies, not for small cooperative society. So I think that part you should remember, not a very important one for CA intermediate, पर देखिए कोई भी चेंज है एक बार अमेंडमेंट के तौर पे कर तो लेना चाहिए।
Now we are going to look at TDS on dividend. फटाफट, ये तो हो गया। The principal officer of an Indian company or the company which has made the prescribed arrangements for declaration and payment of dividend within India shall, before the making of payment by any mode, यानी कैश में दो, चेक से दो या कोई और mode, ECS etcetera, in respect of any dividend और डीम्ड डिविडेंड। अच्छा, ये डीम्ड डिविडेंड की बात हम करेंगे अदर सोर्सेज में, समथिंग कॉल्ड 222। और डिविडेंड जो होता है ये फाइनल हो या इंटरिम हो, डिविडेंड डिक्लेयर होता है वो फाइनल और इंटरिम होता है। पर कई बार इनकम tax में बोला गया कि कुछ जैसे कंपनीज हैं, इंस्टेड ऑफ डिक्लेयरिंग डिविडेंड उनके पास इन्वेस्टमेंट्स पड़ी हुई हैं लैंड की, वो डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं शेयर होल्डर में, यानी कैश नहीं देते, एसेट डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। इनकम tax कहता है ये डिविडेंड डायरेक्टली नहीं है पर हम इसको मान लेंगे, डीम्ड डिविडेंड का कॉन्सेप्ट आएगा, पढ़ेंगे क्या क्या आता है वहां पर। डिविडेंड डीम्ड हो या एक्चुअल हो, दोनों केस में TDS कटेगा at the rate of 10%। Then no deduction shall be made in case shareholder being an individual. लो जी, TDS की माफी कब है? अगर शेयर होल्डर इंडिविजुअल है और dividend paid by company by any mode other than cash है। Exemption तब है TDS की डिविडेंड पे अगर इंडिविजुअल को पेमेंट हुई और जो पेमेंट हुई अदर देन कैश हुई, and the amount of such dividend, the aggregate of the amounts of such dividend distributed or paid or likely to be distributed or paid in the financial year by the company to the shareholder is less than equal to 5000. So अब याद करो, डिविडेंड पे TDS कटेगा unless dividend is paid to an individual by a mode other than cash and the amount in aggregate is less than or equal to 5000 in the year, तो माफी है बेटा TDS से, वरना तो है ही है, तो बड़ी बहुत बड़ी माफी नहीं है, पर हाँ एमसीक्यू में ये बात आएगी। दूसरा, 194 will not apply when dividend is paid to LIC। अब क्या होता है बेटा, LIC के पास बहुत सारे इन्वेस्टर्स, समझो इन बातों को, पैसा डालते हैं। LIC आगे मार्केट में पैसा लगाती है और इनको कंपनीज डिविडेंड देती हैं। इस पे कोई TDS नहीं कटेगा क्योंकि LIC तो गवर्नमेंट की कंपनी है, कॉर्पोरेशन है, गवर्नमेंट की कंट्रोल्ड एंटिटी है। LIC का इनफ्लो ऑफ कैश कम नहीं कर रहे हैं। GIC in respect of shares owned by the corporation और if the corporation has beneficial interest, so general insurance या LIC और any other insurer. So basically insurance companies को जो आगे इन्वेस्टमेंट करने पे डिविडेंड आ रहा है उस पे TDS की माफी है। मैं नहीं कह रहा उनके हाथ में ये ब्याज, ये डिविडेंड एग्जेम्प्ट होगा, डिविडेंड टैक्सेबल होगा, लेकिन TDS की माफी है।
तो चलिए let us keep going and let us keep doing the sections. जितने बचे हैं वो सारे करने हैं। अभी एक चीज बताओ, इतने सारे सेक्शन हो गए हैं, क्या तुम्हें याद भी है कुछ? है ना, थोड़ी देर बाद ऐसे लगना शुरू जरूर हो जाता है कि पता नहीं ये सब कुछ याद रहेगा या नहीं रहेगा। सब याद रहेगा, I promise you, but little by little an hour goes by, little by little a day, little by little you reach your goal और let it slip away. तो लगे रहो बेटा, मैंने बोला मेहनत आप मेरे साथ करते जाएंगे। तो जैसे ही लगे भूल रहे हैं, एक बार दोबारा पढ़ना शुरू कर दो। सर एक बार में होता नहीं तो दो बार करो। कई बच्चे पूछते हैं सर ये सेक्शन सारे याद रखने हैं। हाँ, after all you are going to be doing chartered accountancy, तो कौन याद रखेगा अगर आप नहीं करोगे? तो सर याद कैसे करते हैं? तो मैं बताता हूं मैं क्या करता था। मैं शुरू से शुरू हो जाता था और पहले एक बार सारे सेक्शन देख लेता था चैप्टर में कौन से कौन से आ रहे हैं। फिर मैं एक ब्लैंक शीट ऑफ पेपर लेता था, उस पर मैं जितने मुझे सेक्शन याद आते हैं list wise, section 4 basis of charge, section 5 sub section 1 Indian receipt, section 5 sub section 2 foreign receipt, section 9 1 2 3 4 5 6 7, section जितने याद आ रहे हैं 10 सेक्शन जितने याद आते जाते हैं लिखते जाओ। सेक्शन 192, 193, 194, 194। क्या होगा बेटा, आपकी मेहनत से आपकी लिस्ट बनेगी। एंड आई कीप रिपीटिंग, आपने पेपर देना है, so let's try and find a way to do it even if we can't. याद रहेगा, बारी बारी करेंगे, एक बार में नहीं होगा दो बार करेंगे, अब और सेक्शन करेंगे। आओ 194 के हमने बात करी डिविडेंड की। Now if I remind you, dividend जो है, डिविडेंड दो जगह से आ रहा है, एक आता है shares and I am going to write down of companies. Now shares of companies जो हैं, इससे जब आपको डिविडेंड आता है, that dividend goes now is taxable in the hands of the shareholder. चाहे शेयर होल्डर रेजिडेंट हो चाहे शेयर होल्डर नॉन रेजिडेंट हो, डिविडेंड शेयर होल्डर के हाथ में टैक्सेबल होता है। But what we now know is that resident share holder के लिए TDS कटेगा अंडर 194 एंड नॉन रेजिडेंट के लिए कटेगा अंडर सेक्शन 195, और वहां आपको पता है is MMR maximum marginal rate. So shares of company पे हमें डिविडेंड आता है। नाउ शेयर्स ऑफ कंपनीज में प्रॉब्लम क्या है कि मैं अगर रिलायंस का शेयर खरीदता हूं तो मेरा रिस्क जो है वो actually consolidated into one share है। मैं भी चाहता हूं मैं रिलायंस के भी खरीदूं, टाटा के भी खरीदूं, मैं अनअकैडमी के भी खरीदूं, मैं एक्स वाई जेड के भी खरीदूं, ए बी सी के भी खरीदूं, मैं सारी कंपनीज के शेयर्स खरीदूं।
कई नई स्टार्टअप कंपनीज हैं, सस्ते शेयर हैं, पर पता चले वो इतनी बड़ी कंपनी बन गई तो मेरे को तो बहुत बड़ा जंप मिल जाएगा, पर इतना पैसा किसके पास है, सारी कंपनीज के शेयर्स खरीदें कैसे? तो एक रास्ता निकला of mutual funds. Now what are mutual funds? Mutual funds बेटा are companies which are approved by SEBI, Securities Exchange Board of India. जिनका कार्य क्या है, डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो में इन्वेस्ट करेंगे। सो इन्वेस्टर्स जितने हैं, जिसके पास बहुत सारा पैसा नहीं है, हो सकता है किसी के पास पचास हजार है, किसी के पास लाख है, किसी के पास दो लाख है, तो वो सारे लोग इनके थ्रू इनके थ्रू आगे स्कीम्स में पैसा लगाएंगे और ये बोलेंगे सपोज इक्विटी ग्रोथ स्कीम है, ये आपको बताएंगे आपका जो पैसा आएगा बीस परसेंट हाई ग्रोथ फंड्स में लगेगा जिनकी ग्रोथ बहुत हो सकती है, कुछ लगेगा ब्लू चिप कंपनी जो ऑलरेडी एस्टैब्लिश्ड कंपनीज है जिसमें फ्लक्चुएशन बहुत ज्यादा नहीं होगी पर जनरली ऊपर ही जाती हैं, सो सपोज चालीस परसेंट वहां लगेगा, हो सकता है तीस परसेंट डेट में लगेगा, दस परसेंट गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में लगेगा। तो ऐसे वो बाइफर्केशन आपको बताएंगे कौन सी कौन सी कंपनी के शेयर्स में पैसा लगेगा, कौन सी कौन सी कंपनी के डिबेंचर्स में पैसा लगेगा। Mutual funds are handled by experts, people who understand the market like you and me don't. I want to invest money but मुझे पता ही नहीं कौन से शेयर में करूं, तो मैं म्यूचुअल फंड के थ्रू, एड भी आती ना, सही है। तो basically this was a route to attract what we call retail customers. Retail customer बोलते हैं बेटा इसको, एंड कस्टमर, जिसके पास पैसा थोड़ा है, बहुत ज्यादा नहीं है, मार्केट में खेलना भी चाह रहा है, पता नहीं कैसे खेलें, तो वो म्यूचुअल फंड में डाल देते हैं। और म्यूचुअल फंड इनको इनके पैसे के बदले में जो देते हैं उनको बोलते हैं यूनिट्स। अब सपोज इसने एक लाख रुपए डाला और सपोज करिए म्यूचुअल फंड का यूनिट सौ रुपया का था, तो इसको हजार यूनिट मिल जाएंगे और वो सौ रुपया जो है वो यहां पैसा इन्वेस्ट हो जाएगा, म्यूचुअल फंड को रिटर्न आएगी, ये आपको रिटर्न देंगे, इसको बोलते हैं dividend. So this is dividend from mutual fund. So एक डिविडेंड आ रहा है from mutual fund, from mutual fund. अच्छा एक बात और याद रखो, म्यूचुअल फंड के यूनिट्स की वैल्यू भी बढ़ रही होती है, यानी आप इनको बेचोगे तो भी प्रॉफिट होगा, वो कैपिटल गेन्स होगा। सो दो टाइप की रिटर्न आ रही है, return off and return on. Return on जो है वो डिविडेंड है और वो भी आज की डेट में शेयर होल्डर के हाथ में टैक्सेबल हो गया, चाहे शेयर होल्डर रेजिडेंट हो चाहे शेयर होल्डर नॉन रेजिडेंट हो। और रेजिडेंट के लिए आ गया section 194 K at the rate of 10%, non resident के लिए आ गया बेटा 196 A at the rate of 20%। So ये दो सेक्शन आ गए हमारे पास जिनको आप याद रखोगे फॉर TDS ऑन डिविडेंड्स। मैंने पूरा एक ओवरव्यू करा दिया। अब उन्होंने बोला 194 में, उन्होंने बोला अगर शेयर होल्डर इंडिविजुअल है एंड जो पेमेंट हुई है वो अदर देन अदर देन क्या था वहां पर, कैश में हुई है।
and less than equal to 5000 per annum है तो उस पर TDS नहीं कटेगा। यहां उन्होंने बोला अगर पेमेंट लेस देन और इक्वल टू 5000 है एग्रीगेट पर एनम तो TDS नहीं कटेगा। तो अगर आप वर्डिंग देखोगे यहां पर इंडिविजुअल और अदर देन कैश मिसिंग है, यानी सबके लिए एग्जेम्प्ट है, और चाहे आप जैसे मर्जी मोड से पेमेंट करो तो भी एग्जेम्प्ट है। So if you go and have a look over here, the section responsible, the section provides that any person responsible for paying to a resident, और ये सारी बातें मैंने लिखी, any income in respect of mutual funds. दूसरा बोला units of administrator of specified undertaking and specified company. अब आपको यहां बता दूं, Unit Trust of India was run by the government, was one of the largest mutual funds. बाद में उसको डिवाइड करके थोड़ी कंपनीज में डिवाइड कर दिया गया, उनको बोला गया यहां पर। तो आप यूटीआई याद रखेंगे तो भी बहुत है। Deduct tax thereon at the rate of 10%. However, no TDS is deductible where the amount of such income, as the case may the aggregate of amounts, is less than or equal to 5000. So you notice over here, individual नहीं लिखा, other than cash नहीं लिखा, and if the income is in the nature of capital gains, तो capital gains की income पे TDS 194K में नहीं कटेगा। Redemption है, लाख रुपया इन्वेस्ट करा था, मार्केट में शेयर्स की वैल्यू बढ़ी तो यूनिट्स की वैल्यू बढ़ेगी, है ना। सो अगर अगर इन शेयर्स की वैल्यू बढ़ी तो इस यूनिट की भी वैल्यू बढ़ेगी। आपने कितने के लिए थे? 100 रुपए के, कल को वो 110 के बिक रहे हैं, वो जो 10 रुपए आया वो डिविडेंड नहीं है बेटा, उस पर TDS 194K में नहीं कटेगा, राइट। सो ये होगी बात। ये आ गया payments to non residents, the TDS section is 196A, so वहां रेट है 20%। कहता है part 2 of the first schedule has been amended to provide TDS rate 20% from dividend income in case of non resident Indian foreign company और any other non resident person. The surcharge rates on TDS in the hands of the non-resident taxpayer is proposed to be capped at 15% instead of 25 or 37%. अब ये क्या है, देखो अभी हमने एक चार्ट बनाया था पीछे, वापस आना पड़ेगा हमें, 194K पे आते हैं हम। तो एक ऐसा मिलता जुलता चार्ट वहां पर हमने पढ़ा था और हमने देखा कि डिविडेंड ऑन शेयर्स पे रेजिडेंट को और dividend on mutual fund units पे रेजिडेंट को 10% TDS कटता है, Section 194 194 के। फिर हमने बात करी नॉन रेजिडेंट की, ये 196A की तो बात करी 20%, और मैंने बताया था कि 195 पे 30%। अब क्या हुआ, गवर्नमेंट ने जाके इसको ठीक करा, उन्होंने एक शेड्यूल में जहां रेट्स दिए थे for for payments to non residents, वहां जाके बोला भी डिविडेंड पे 20% हो जाएगा। यानी अब आप देख रहे हो ये बराबर हो गए। हाँ सर, पहले इसलिए नहीं बताया ताकि आपको ये दिमाग में याद रह जाए, और ये हमने यहां जाके 195 में हमने यहां पर इसको नोट कर लेना है कि part 2 of the first schedule has been amended to provide that the TDS rate is 20% from dividend income in case of non-resident and foreign company एंड उसमें जो सरचार्ज होगा वो केवल 15% लगेगा। इसके रेट्स पे क्वेश्चंस बहुत सारे करेंगे when we reach total income. And में पूरा रेट कैलकुलेशन का एक अलग टॉपिक दिया हुआ मैंने, tax calculation in various situations with surcharge, higher surcharge, everything we will do again. चलो ये हो गया। तो चलिए आगे चलिए, 194N एंड 194M। 194N एक बहुत अजीब सा सेक्शन है। अभी तक हमने जितने TDS की पेमेंट्स की बात करी, वो आपकी पेमेंट जो आपको आ रही है which is going to be a part of your income, उस पर लगती है। अब ये वाला देखिए, कहता है अगर किसी बैंक अकाउंट में से आप अपने बैंक अकाउंट में से, अपने अपने बैंक के अकाउंट में से, अपने अकाउंट में से, मैं दोबारा दोबारा बोल रहा हूं, अपने अकाउंट में से, और आपका अकाउंट जो है could be a savings bank account या आपका करंट अकाउंट हो सकता है। अगर आपने अपने ही बैंक अकाउंट में से पैसा विड्रॉ करा कैश में, कैश विड्रॉल, और जो विड्रॉल आपने करे वो मिलाकर एक करोड़ से ज्यादा है एक साल में, मिलाकर, मिलाकर मतलब पूरे साल में आपने अपने किसी भी अकाउंट से पैसा विड्रॉ करा और वो विड्रॉल एक करोड़ से ज्यादा है, तो कहता है जो आप अपने ही बैंक से पैसा विड्रॉ कर रहे हैं कैश में, उस पर TDS कटेगा। अब बंदा कहता है भाई मेरी बात सुन, मेरा पैसा बैंक में पड़ा है, मैं विड्रॉ कर रहा हूं, ये मेरी इनकम कहां से है, इस पे TDS कैसे हो गया? तो गवर्नमेंट कहती है TDS का लॉजिक भी हमने डाला था, ये लॉजिक भी हमारा है, हम तो बेसिकली ट्रेस रखना चाह रहे हैं कि आप एक करोड़ से ज्यादा कैश में क्या करें, डिजिटल पेमेंट कीजिए ना। This is in furtherance of the government's policy of a digital economy. भाई कैश की ट्रांजैक्शंस खत्म करें, क्योंकि कैश की ट्रांजैक्शंस ट्रेस नहीं हो पाती हैं। गवर्नमेंट कहती है बैंक से पेमेंट करो, आजकल तो यूपीआई है, भीम ऐप है, फोन पे है, आपके पास पेटीएम है, आपके पास बहुत कुछ है, उनसे पेमेंट करी जाओ ना। ये कैश क्यों चाहिए आपको? अगर आप कर रहे हो, हम नहीं कह रहे कि हम तुम उससे, हम तुमसे उस पर tax ले रहे हैं, हम TDS कटवा रहे हैं बैंक से, आपका पैन नंबर हमारे पास पहुंच जाएगा, हमें पता चल जाएगा कि आपने एक करोड़ से ज्यादा विड्रॉ करा है, हम आपके ऊपर थोड़ा सा नजर रखेंगे और कुछ नहीं है। और अगर हमें कुछ इधर उधर की बात लगेगी फिर आएंगे सर आपके पास मिलने आपसे सर्च एंड सीजर में। तो ये वो सेक्शंस है। सो he says आपने बैंक से, पोस्ट ऑफिस से, अपने किसी भी खाते से एक करोड़ रुपया से ज्यादा कैश में अगर आपने विड्रॉ करा तो आपको दो परसेंट TDS कटेगा, जिसका आप रिटर्न के समय क्रेडिट ले सकते हैं। लेकिन अगर विड्रॉल गवर्नमेंट खुद कर रही है अपने बैंक अकाउंट से, या बैंक खुद कर रहा है, या एटीएम ऑपरेटर्स होते हैं बेटा, उनकी बात अभी कराऊंगा मैं, ये लोग कर रहे हैं तो इस पे कोई भी TDS नहीं कटेगा। चलो पढ़े 194N, TDS on cash withdrawals exceeding 1 crore. He says any payment made by a banking company or a cooperative society engaged in the business of banking. तो कई बैंक्स होते हैं जो कंपनीज बने होते हैं, कई बैंक्स होते हैं जो कोऑपरेटिव सोसाइटी फॉर्म करके बैंकिंग में आते हैं, और a post office to any person in cash more than 1 crore during the previous year from one or more accounts shall at the time of payment of such sum deduct an amount equal to 2% of such sum as income tax. पहले क्या होता था, 1 करोड़ से ज्यादा जो विड्रॉ करते थे सिर्फ उस पे आपको TDS लगता था। अब क्या हो गया, 2% रेट इज now propose नहीं हो चुका ये, on the entire amount of withdrawal and not the amount exceeding 10 million. 10 million मतलब 10 करोड़। ओके, फाइनेंस एक्ट 20 ने अब देखो क्या करा। अब फाइनेंस एक्ट 20 चाहती है कि जो लोगों ने रिटर्न नहीं भरी और वो 1 करोड़ से ज्यादा कैश विड्रॉल कर रहे हैं या कुछ ज्यादा कैश विड्रॉल कर रहे हैं, तो अब इनका ध्यान और रखेंगे। अब उन्होंने क्या बोला कि अगर रिसिपेंट ऐसा है जिसने रिटर्न नहीं भरी है 3 इमीडिएटली प्रीसीडिंग प्रीवियस ईयर्स की, then in which the payment is made for which the time limit of return has expired, the limit will change to 20 lakhs instead of 1 crore. अब बैंक को बोला गया अभी पहले पता करो जिसको पैसा आप दे रहे हो उसने पिछले 3 सालों की रिटर्न भरी है नहीं भरी है। अगर पिछले 3 सालों की रिटर्न उसने नहीं भरी है तो एक काम करो, अब 20 लाख से ऊपर जो विड्रॉल हो रहा है उस पर 2% TDS काटो। तो 2% of the amount between 20 lakhs and 1 crore, 20 लाख से ऊपर जो विड्रॉल हो रहा है अप टिल 1 करोड़ कहता 2% ले, ऐसे बंदे के लिए, कैसे वाले के लिए, ऐसे वाले के लिए जिसने पिछले 3 सालों की रिटर्न नहीं भरी, उसके लिए अगर विड्रॉल 1 करोड़ से ज्यादा है तो सम और TDS का रेट हो जाता है 5%। सो चलिए, what is the what is the complete analysis. आप अपने ही बैंक अकाउंट से, करंट अकाउंट से, सेविंग्स अकाउंट से कैश में विड्रॉ कर रहे हैं, 1 करोड़ से ज्यादा विड्रॉ कर रहे हैं तो आपको TDS कटेगा 2%। लेकिन अगर आप वो हैं जिन्होंने पिछले 3 सालों में रिटर्न नहीं भरी है तो आपके लिए लिमिट 20 लाख होगी, 20 लाख से 1 करोड़ तक 2% हो गया, 1 करोड़ से ऊपर 5% हो गया। अच्छा एक मेरे को बताना, और यहां याद आना चाहिए, हम ना बैंक में पैसा जमा कराते थे। If I deposit money in an account, remember, 1 crore से ज्यादा तो मुझे रिटर्न भरनी जरूरी होती थी, कुछ ऐसा था, did we do something like that? अब याद आ गया तुम्हें, हमने कहा था अगर 1 करोड़ से ज्यादा डिपॉजिट करा in the current account in the bank.
in one or more accounts in one or more banks. ये कंडीशन थी रिटर्न भरने के लिए। तो अगर मेरे पास let's say State Bank of India में खाता है, मेरे पास लेट से येस बैंक में खाता है, और दोनों खातों में करंट अकाउंट है, दोनों बैंक्स में सॉरी करंट अकाउंट है, और इन करंट अकाउंट्स में मैंने जमा करा है, जमा करा है, यहां पर मैंने 70 लाख जमा करे, यहां पर मैंने 50 लाख जमा करे। अब जब रिटर्न भरने की बारी आएगी, remember the condition is on filing the return and the condition is on you. Bank return नहीं भर रहा, आप भर रहे हैं, तो आपकी limit will be on aggregate of deposits in all banks together. तो लिमिट वहां पर सारे बैंक्स में थी। और वहां पर एक और बात बड़ी इंटरेस्टिंग थी कि पैसा कैश में जमा होना जरूरी नहीं है, चेक से जमा हुआ, ईसीएस से जमा हुआ, बेसिकली तुम्हारे बैंक में कितना पैसा आया, अगर 1 करोड़ से ज्यादा आया तो आपकी रिटर्न भरनी कंपलसरी थी। Now differentiate that from the current section that we are talking about. यहां विड्रॉ हो रहा है बैंक से और बैंक को बोला जा रहा है TDS काटो। तो अगर मेरे पास स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में खाता है और येस बैंक में खाता है, और यहां से मैं विड्रॉल कर रहा हूं 70 लाख रुपया, यहां से विड्रॉ कर रहा हूं 50 लाख रुपया, अब यहां पर दोनों बैंक्स को इकट्ठे एग्रीगेट लिमिट नहीं हो पाएगी। तो एक बैंक से अगर आपने विड्रॉ करा 1 करोड़ से ज्यादा तो वो बैंक आपका TDS काटेगा। तो remember over here the withdrawal, और यहां विड्रॉल इज इन कैश, यहां withdrawal is in cash. So I hope you will remember this part. Now he says section 194M में ये जो हमने बात करी है, ये जो अभी चेंज आया है, is to discourage cash transactions and move towards a less cash economy. The provisions have now been made more stricter by linking cash withdrawal done by those taxpayers who have not filed tax returns for the past 3 years. तो उन्होंने बोला हमने ये क्यों करा, ये फाइनेंस मिनिस्टर जब भी आपको बताया मैंने बजट आता है, एक वहां पर मेमोरेंडम देते हैं जिसमें बताते हैं कि उन्होंने ये चेंज करा तो क्यों करा। फिर उन्होंने बोला that the central government may specify in consultation with RBI by notification in the official gazette the recipient in whose case the first proviso shall not apply or apply at reduced rate if such recipient satisfies the conditions specified in such notifications, which basically means ये वाली जो बात हुई हमने 20 लाख वाली, गवर्नमेंट के पास पावर है कि वो नोटिफाई कर दें भाई किनको ये नहीं लगेगी या किसी लीनियंट फॉर्म में लगेगी। अब no tax is required to be deducted at source on cash withdrawals by the government, banking company और कोऑपरेटिव सोसाइटी और पोस्ट ऑफिस खुद ही विड्रॉ कर रहे हैं तो उस पर तो tax नहीं लगेगा। Business correspondent of a banking company, और कोऑपरेटिव सोसाइटी एंगेज। अब ये बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट कौन होता है बेटा? बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट होता है, आरबीआई ने बैंक्स को अलाउ करा कि आप बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट्स अपॉइंट कर सकें जो जाके बैंक के बिहाफ पे नेगोशिएशंस करके बिजनेस ला सकें, उनको कमीशन जाती है। अब उनको कई बार पेमेंट भी करनी होती है, तो ये बैंकिंग के जो बैंक कॉरेस्पॉन्डेंट्स है अगर वो विड्रॉ कर रहे हैं तो आप उस केस में अलाउड है, TDS नहीं कटेगा। So any white label automated teller machine operator, white label automated teller machine operator of a banking company or a cooperative society engaged in carrying on business of banking in accordance with the authorization issued by RBI under the Payment and Settlement Systems Act 2007. लो जी, ये क्या आ गया अब? तो बताइए, एटीएम पे जब आप जाते हैं, कई एटीएम्स होते हैं जहां बाहर बैंक का लोगो लगा होता है, ये येस बैंक का एटीएम है, वहां आप केवल येस बैंक के कार्ड से विड्रॉल कर सकते हैं। पर कई एटीएम्स होते हैं जैसे इंडिया कैश है या मुथूट फाइनेंस का है, आप कोई भी जाके कार्ड यूज कर सकते हैं किसी भी बैंक का और पैसा निकल जाता है। तो आरबीआई ने रियलाइज करा कि हमारे देश में एटीएम्स बहुत कम है और पेनिट्रेशन बहुत कम है एटीएम्स की, कैश विड्रॉ के लिए बहुत दूर दूर जाना पड़ता था कई बार, क्योंकि जहां बैंक है वहीं पर मेरा खाता और वहीं का एटीएम यूज कर सकता था मैं। तो आरबीआई ने एक नया कॉन्सेप्ट निकाला, white label automated teller machine operator. ये लोग कौन है? ये है कोई non banking financial companies, NBFC बोलते हैं, अगेन लाइक मुथूट फाइनेंस। आरबीआई ने उनको लाइसेंस दिया कि वो एटीएम्स खोल सकते हैं। Any non banking entity with a minimum net worth of 100 crore can apply for white label ATM. तो टाटा कंपनी को पहला मिला था, इंडिया कैश वो चलाते हैं, मुथूट फाइनेंस को मिला, आरबीआई कई लाइसेंसेस इशू कर चुकी हैं। अब इसको डिफरेंशिएट करेंगे बिटवीन व्हाइट लेबल और एक नाम दिया हुआ इन्होंने ब्राउन लेबल। चलिए जी, sounds more like you know whisky के ब्रांड साउंड कर रहे हैं ये, बट चलिए व्हाइट लेबल और ब्राउन लेबल की बात करते हैं। White label and brown label. White label क्या है? ये एक एनबीएफसी है, किसी पर्टिकुलर बैंक ने के एटीएम नहीं चलाएगी, वहां किसी बैंक का लोगो नहीं होगा, आप किसी भी बैंक का कार्ड यूज करके विड्रॉल कर सकते हैं। ऑफकोर्स लिमिट है, कोई दस हजार की लिमिट है, आप विड्रॉ कर लेंगे, सो ऑन, ऐसे रूल्स हैं। ये किसी पर्टिकुलर बैंक के साथ काम नहीं कर रहे हैं, इनका एक स्पॉन्सर बैंक होता है जो यहां पर पैसा इनके एटीएम्स में डालने की जिम्मेवारी लेता है, ये इंश्योर करते हैं कि अंदर फेक करेंसी नहीं होएगी, वो सारा आरबीआई ने सिस्टम बनाया हुआ है। तो ये हो गया white label. So these are operated by non banks authorised by RBI, hundred crore से ज्यादा की नेटवर्थ होनी चाहिए, but not only for a particular bank, किसी एक बैंक के लिए नहीं है। ये लोग आगे फ्रेंचाइज बांटते हैं।
जैसे मेरे पास लेट्स से चंडीगढ़ में एक पर्टिकुलर एरिया में दुकान का जगह है, उन्होंने रिक्वायरमेंट भरी हुई भी इतने स्क्वायर फीट जगह होनी चाहिए, इतना ये रिक्वायरमेंट होनी चाहिए, बिजली का कनेक्शन होना चाहिए सारा, तो मैं वेबसाइट पे जाके अप्लाई कर सकता हूँ भी मुझे आप एटीएम खोलने दीजिए, तो यहाँ पर आके मशीन लगा जाएंगे, ऑब्वियसली रिस्पॉन्सिबिलिटी उनकी होगी। तो एक तो हो गया फ्रेंचाइज बांटेंगे ये आगे। उसी तरीके से ब्राउन लेबल कौन होते हैं? अब जैसे येस बैंक है, येस बैंक कहता है हम अपने सारे एटीएम्स खुद ऑपरेट करें, वो एक थर्ड पार्टी को कॉन्ट्रैक्ट दे देती है कि ये हमारे एटीएम्स आप ऑपरेट करेंगे। So when banks outsource ATM operation to a third party that is called brown label. अब यहां पर क्या कर रहा है, कहता है जो white label automated teller machine operator है, इनके बैंक में पैसा आएगा, ये विड्रॉ करके एटीएम्स में भरेंगे, उस विड्रॉल पे 194N में TDS नहीं कटेगा। एक तो ये होगी बात। दूसरी बात होगी बैंक्स अपने ही वहां वहां से बैंक अकाउंट से कैश विड्रॉ करके एटीएम में डाल रहे हैं, तो बैंक का तो उसने पहले ही बोल दिया था ना withdrawal by any banking company नहीं आ रहा, और अब ये white label automated teller machine operator को भी बोल दिया। फिर देखिए cash replenishment agencies and franchise agents of white label automated teller machine operators for the purpose of replenishing cash, cash भरने के लिए in ATMs operated by these entities subject to conditions mentioned in the notification. तो मैंने बताया ये लोग भी आ गए, फ्रेंचाइज भी आ गए, कैश रिप्लेनिशमेंट एजेंसीज भी आ गई, ये सारे आ गए यहां पर, इनको भी TDS नहीं कटेगा। कमीशन एजेंट और trader operating under agricultural produce marketing committee and registered any law relating to agricultural produce market of the concerned state have been exempted subject to conditions. अब ये कमीशन एजेंट्स क्या करते हैं, जो लोग खेती कर रहे हैं उनका सामान बेचते हैं, खरीदते हैं, तो इनको जब पैसा बैंक में आता है विड्रॉ करके इनको खेती वालों को देना पड़ता है, तो उन पे भी TDS की Exemption दे दी। देन बेटा the authorised dealer and its franchise agent and sub agent and full fledged money changer licensed by RBI and its franchise agent for the purpose of purchase of foreign currency from foreign tourists or non-residents visiting India or resident Indians on their return to India in cash as per directions or guidelines issued by RBI. So आपके पास डॉलर आ गए, आप कौन हो सकते हैं? आप या तो फॉरेन टूरिस्ट हैं, या आप नॉन रेजिडेंट हैं, या आप रेजिडेंट हैं जो इंडिया के वापस आ रहे हैं, डॉलर लेके गए थे, बच गए, वापस आ गए। ऐसा होता कम है, बचते बट बच गए। अब आप इसको एक्सचेंज करने जाएंगे, ऑथराइज डीलर के पास जाएंगे जो आरबीआई के पास, जो आरबी जिसने आरबीआई से लाइसेंस लिया हुआ है, उसको आप डॉलर देंगे, वो आपको क्या देगा? कैश। उसके पास कैश कहां से आया? उसने बैंक से विड्रॉ किया होगा। अगर बैंक से विड्रॉ होगा एक करोड़ से ज्यादा तो TDS कट जाएगा। तो गवर्नमेंट ने बोला इस पे भी TDS नहीं कटेगा। Disbursement of inward remittances to the recipient beneficiaries in India in cash under money transfer service scheme of RBI. अब वेस्टर्न यूनियन है।
यूएसए एक्स ने अपनी मम्मी को पैसा भेजा है, वेस्टर्न यूनियन के बैंक में आ गया। अब मम्मी विड्रॉ करने निकाल, उनको पैसा चाहिए, वेस्टर्न यूनियन वाले बैंक से विड्रॉ करते हैं लमसम और जाके अलग अलग लोगों को कैश में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, तो उस पे भी TDS नहीं कटेगा। So please understand these are the provisions of 194N that you need to remember. 194J में जस्ट अ क्विक रिकैप, हम professional services, technical services, royalty and non compete fees की पेमेंट्स पे TDS काटते थे, plus of course payment to a director other than those covered under 192। अब इन सब पे लिमिट थी 30,000 per annum per service per person, director पे लिमिट नहीं थी। And rate of TDS I remember, if you remember correctly, was 10%, but call centre पे 2% था। Technical services provided by a call center was 2%, everything else was 10%. Now what was happening was, एक डिबेट हो रहा था कि 194C में और 194J में डिबेट हो जाता है कई बार। अभी टीचर का सर्विस है, uh, nowadays you can see a lot of teachers providing their recordings to different entities and the entities paying them money. Now all of that is a works contract. Is it a professional contract? Is it a technical contract? Is it a works contract? इसी पे डिबेट रहेगा। और हम क्या करेंगे, हम बोलेंगे ये Works Contract है, भाई एक कंपनी ने मुझे कार्य दिया कि ये 150 घंटे रिकॉर्ड करके मैं उनको दे दूं, तो इस पे TDS कटेगा अंडर 1% क्योंकि मैं इंडिविजुअल हूं। अगर कोई और होता तो 2%, पर यहां 194J में अगर उसको फीस फॉर टेक्निकल सर्विस मान लेंगे तो 10% रेट है। तो अभी क्या किया उन्होंने, उन्होंने बोला फीस फॉर टेक्निकल सर्विस का रेट घटा के 2% कर देते हैं ताकि झगड़ा ना हो। So to avoid litigation, जैसे payment to call centre, fees for technical service, now the rate is 2% also. Royalty, where such royalty is in the nature of consideration for sale, distribution or exhibition of cinematography films. मैंने आपको बताया था कि जब आप अपनी सिनेमाटोग्राफी फिल्म को बेच रहे हैं वो भी रॉयल्टी की डेफिनेशन में आ गया, राइट्स दे रहे हैं वो भी रॉयल्टी की डेफिनेशन में आ गया है, हमने 916 में पढ़ा इसका, और उस पे भी rate of TDS now becomes 2%। So rate of TDS over here is 10%, technical service now becomes 2%, royalty दो पार्ट में होगी 10% और 2% if it relates to this, non compete fees पे हो गया 10% एंड डायरेक्टर्स चार्ज पे हो गया 10%। क्लियर होगी बात ना बेटा? Individuals and HUF making payment for personal contracts are not liable for TDS under 194J. ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कंसिडरिंग स्पेसिफिकली जब 194M आया उसका डिटेल हमने 194M के साथ करा।
And now comes one of the very important concepts जिसके ऊपर अमेंडमेंट uh, भी आई थी फाइनेंस एक्ट 20 में। He says manufacturing or supplying a product according to the requirement or specification of a customer by using material purchased from such customer or its associate being a person placed similarly in relation to such customer as is the person placed in relation to assessee under the provisions contained, पता नहीं क्या बोली जा रहा है ना, अच्छा, but does not include, पता नहीं क्या बोल रहा है। चलो एक काम करते हैं, इसको समझते हैं और यहां पर डायग्राम बनाएंगे। अब समझो, लेट्स से ये क्लाइंट है और इसको मैं बोल रहा हूं कॉन्ट्रैक्टर। ओके, अभी आराम से चलेंगे, कोई जल्दी नहीं है, ये अमेंडमेंट है और इस पे क्वेश्चन आ सकता है। अब सोचो ये क्लाइंट जो है, ये क्लाइंट है एक्स लिमिटेड और कॉन्ट्रैक्टर है मिस्टर वाई। अब एक्स लिमिटेड बनाती है जूते, मैन्युफैक्चरिंग ऑफ शूज, उनको चाहिए डब्बे जूतों की पैकिंग का, तो वो इनको देती है ऑर्डर फॉर मेकिंग डब्बाज, बट उसको बोलते हैं फॉर कॉरुगेटेड बॉक्सेस। इसका मतलब क्या हुआ, इन्होंने बोला आप ये जूतों के गत्ते के डब्बे बना के हमें दो। अब एक चीज बताओ, ये जो मिस्टर वाई है, इन्होंने सेल करने, अब ये क्या करें, मटेरियल खरीदेंगे जूतों के डब्बे का, गत्ता खरीदेंगे, सो वी से परचेज ऑफ रॉ मटेरियल, फिर ये अपनी लेबर लगाएंगे, ठीक है जी। उन्होंने बोला भी एक डब्बे का मटेरियल लगेगा बीस रुपया, लेबर लगेगी दस रुपया, प्लस पांच रुपए का हमारा प्रॉफिट होगा जी पर पर डब्बा, तो हम कहते हैं प्लस प्रॉफिट, और ये सेलिंग प्राइस हो जाएगी थर्टी फाइव रुपीज पर बॉक्स। अब सिर्फ ये बता दो कि जब एक्स लिमिटेड पेमेंट करेगी क्या वो TDS काटेंगे? अब तुम बोलोगे सर ये तो Works Contract हो गया, बोलोगे ना, मुझे पता था। बेटा एक चीज बताओ, ये Works Contract है या सेल ऑफ गुड्स कॉन्ट्रैक्ट? पड़ गया ना दिक्कत में, बहुत कुछ सोचना पड़ता है यहां। अब मिस्टर वाई कहता जी मेरा TDS क्यों कटेगा, मैंने तो तुम्हें सेल करी है गत्ते के डब्बों की। मुच्छड़ कहता है लेबर भी है, तो वाई कहता है भाई हर सेल के कॉन्ट्रैक्ट में कोई भी मैन्युफैक्चर बिना लेबर के थोड़े बेचेगा, पर आप लेबर को अलग और मटेरियल को अलग कैसे कर सकते हो? तो एक ही कॉन्ट्रैक्ट है, मैं तो गत्ते के डब्बे बेच रहा हूं, इसमें मटेरियल लेबर दोनों लगेगी, इसमें काहे का TDS? ये बात सही है, ये सेल ऑफ गुड्स कॉन्ट्रैक्ट है। So we say this is sale of goods, therefore there is no TDS. समझ में आ गई बात? अब समझो केस टू, ये तो हो गया केस वन। अब केस वन में तो ये सेल ऑफ गुड्स कॉन्ट्रैक्ट आ गई। अब सोचो कंपनी ने, ये क्लाइंट ने जब ऑर्डर दिया, कॉन्ट्रैक्टर ने बीस रुपए का मटेरियल बोला, सस्ता लगा दिया पांच रुपए का, डब्बे हल्के थे, जूते बाहर गिर गए। कंपनी ने बोला मटेरियल हम खरीदेंगे। So we say company says we will purchase raw material for twenty rupees, यानी आप ये रॉ मटेरियल नहीं खरीदेंगे, और रॉ मटेरियल तुम खरीदोगे नहीं तो ये तुम्हारी कॉस्टिंग में आएगा नहीं, तो तुम्हारा अब जो बिल रेज होगा वो होगा पंद्रह रुपए, तुम पांच रुपए पर डब्बा प्रॉफिट ले लो, कोई दिक्कत नहीं। कंपनी ने ये मटेरियल इशू करा, तो वी से मटेरियल इशूड। अब एक चीज बता दो, जब मटेरियल इशू करा और मिस्टर वाई ने सिर्फ लेबर का काम करके दिया, क्या ये Works Contract है? हाँ, तो अब इसके ऊपर नो TDS नहीं है, ये सेल ऑफ गुड्स नहीं है, ये आ गया Works Contract. This is Works Contract and TDS on fifteen rupees is deductible under section 194C। Clear होगी बात? अब चलते हैं तीसरा पार्ट, ये हो गया हमारा पार्ट टू। चलिए अब कंपनी में और मिस्टर वाई में क्या हुआ जिसकी वजह से लॉ फिर अमेंड हुआ, ये देखते हैं। कंपनी ने बोला कि अगर हम मटेरियल इशू करते हैं तो वाई कहता जी मैं Works Contract में आ गया, TDS कट रहा है। भाई आपने मटेरियल खरीदना ये आपकी है, आप मुझे बोल दो मैं खरीद लूंगा, मुझे TDS नहीं कटवाना सर। कंपनी ने क्या करना शुरू करा, कंपनी कहती है ओके हम मटेरियल सेल कर देते हैं, अब तुम दिखाओ कि तुम्हारे को परचेज हुआ फॉर ट्वेंटी रुपीज और उसमें अब तुम यहां बिल रेज करो थर्टी फाइव का, और अब हम दिखा देंगे sale of goods contract, therefore इस पे TDS नहीं कटेगा। जब ये बात असेसिंग ऑफिसर को पता चली, असेसिंग ऑफिसर कहता है यार ये लफड़ा है, मैं लॉ बनाता हूं ये पहले तोड़ लेते हैं। तो असेसिंग ऑफिसर ने मिनिस्ट्री को बोला, मिनिस्ट्री ने बोला ओके, आमतौर पे जब भी जो बंदा ऑर्डर दे रहा है, जो बंदा ऑर्डर दे रहा है, जो बंदा ऑर्डर दे रहा है और जिसको ऑर्डर मिल रहा है, अगर इनके बीच में आर्म्स लेंथ की डीलिंग है तो मटेरियल जो आप खरीदोगे वो आप थर्ड पार्टी से खरीदोगे, जो ऑर्डर दे रहा है उससे नहीं खरीदोगे। यानी आप एक्स लिमिटेड से रॉ मटेरियल नहीं खरीदोगे। अगर आप एक्स लिमिटेड से रॉ मटेरियल खरीद रहे हो, जैसे इस केस में आप एक्स लिमिटेड से ही ऑर्डर खरीद रहे हो जिसने आपको ऑर्डर दिया, तो ये कहता है ये Works Contract है, अब इसके ऊपर 194 सी लगेगा, बच नहीं सकते। लेकिन इसने दो बातें अच्छी बोली, कहता अगर तो आपने बिल में बीस रुपया और पंद्रह अलग अलग दिखाया तो हम पंद्रह पे कटवाएंगे, बीस पे नहीं कटवाएंगे, लेकिन अगर इकट्ठे दिखाया तो सारे पे कटेगा। समझ गए? अब जब ये हो गया तो कारीगर दिमाग और आगे निकला। अब कारीगर दिमाग क्या करता है, अब उन्होंने ये समझ लिया कि किसी भी तरीके से लॉ से बचना मुश्किल हो रहा है, तो इन्होंने क्या किया, देखो ये कहते हैं यहां से नहीं करते।
जिद क्या है कि भाई मटेरियल तो एक्स लिमिटेड सप्लाई करेगी, कहते हैं हमें तुम्हें भरोसा नहीं, पर एक्स लिमिटेड ने देखा कि अगर हम परचेज करके तुम्हें देते हैं, वो भी Works Contract में डाल दिया। एक्स लिमिटेड की एक सिस्टर कंसर्न्स है X Y and sons, subsidiary है, इन्होंने यहां पर परचेज करी 20 रुपए की मटेरियल और इनको सेल दिखा दी। अब इन्होंने परचेज दिखाई 20 रुपए की, 10 15 35 रुपए का इन्होंने बिल रेज कर दिया। अब क्या हुआ, अब कहते जी हम फिर से बच गए 194 सी में से। क्यों बच गए? कहते जी हमने एक्स लिमिटेड से थोड़े खरीदा है, इससे थोड़े खरीदा, हमने तो थर्ड पार्टी से खरीदा है। फिर असेसिंग ऑफिसर कहता है यार ये कमाल के कारीगर लोग हैं, लॉ बनाओ बाद में तोड़ पहले निकालते हैं। आ रहा है मजा, आ रहा है मजा। तो देख 2020 में फाइनेंस एक्ट ने क्या लिखा, मैन्युफैक्चरिंग और सप्लाइंग अ प्रोडक्ट, मैन्युफैक्चरिंग और supplying a product, mister Y की बात हो रही है, अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट और स्पेसिफिकेशन ऑफ अ कस्टमर, ये एक्स लिमिटेड की बात हो रही है और ये सप्लाइंग हो गया Y, by using material purchased from such customer X limited, ये Works Contract में आता है। अब कहता और its associate being a person refer to under 48(2), 48(2 हम करेंगे बिजनेस एंड प्रोफेशन में, पर अभी के लिए आप मान के चलो सब्सिडरी वगैरह सारे आगे बीच में, सो 48(2 यानी इन दोनों का रिश्ता जो है वो 48(2 में एस्टैब्लिश हो गया। और इससे अगर आपने परचेज करी है और आपने इसको सप्लाई करी है, ये भी 194 सी में आ गया। और अगर वन कंसोलिडेटेड प्राइस है तो सारे पे कटेगा, लेकिन अगर आपने 20 और 15 अलग अलग दिखाया तो 15 पे कटेगा, 20 पे नहीं कटेगा। सो ये हो गया बहुत इंपॉर्टेंट बात। अब एक बार और करेंगे इसको, देखो क्या हो रहा था। एक्स लिमिटेड ने गत्ते के डब्बे बनाने का ऑर्डर दिया वाई को। सीधी सी बात है, वाई को मटेरियल खरीदना था मार्केट से, एक्स लिमिटेड को सेल कर देते, ये हो जाता सेल ऑफ गुड कॉन्ट्रैक्ट। आज भी अगर ऐसा है तो कोई TDS नहीं है, लेकिन अगर मटेरियल एक्स लिमिटेड ने दिया, इशू करा और आपने लेबर का कॉन्ट्रैक्ट करा, ये भी कोई दिक्कत नहीं है, 194 सी में आ रहा है। दिक्कत कब आई, जब एक्स लिमिटेड ने खरीदा मटेरियल और आपको सेल कर दिया और आपने उसको सेल ऑफ गुड्स में दिखाने की कोशिश करी, कहता ना नो, ये तो 194 सी में आएगा। तो आपने क्या किया, आपने वाई को खुद ना बेचा, अपनी सिस्टर कंसर्न से बिकवा दिया, वो भी 194 सी में आ जाएगा। चलो अब आगे चलते हैं एक बहुत इंटरेस्टिंग सेक्शन पे, 194O। अब 194O को समझते हैं। सो मैं लिख रहा हूं, we are going to talk about section 194O। इसको बड़े ध्यान से सुनो, पेपर के लिए तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखते हैं क्या बोल रहा है। हुआ क्या है, आज की डेट में आपने कोई भी चीज खरीदनी है, मार्केट तो कौन ही जाता है, आप सीधा फोन उठाते हैं, वहां फ्लिपकार्ट दिखता है, अमेजॉन दिखता है, सेल दिखती है, तो आपके पास बहुत सारी ऑनलाइन मार्केट प्लेसेस हो गई। तो चलिए दो तीन मार्केट प्लेसेस ले लेते हैं, ये एक ले लेते हैं, एक ले लेते हैं। हम कहते हैं पहली मार्केट प्लेस है अमेजॉन, दूसरी मार्केट प्लेस है फ्लिपकार्ट, तीसरी मार्केट प्लेस है लेट्स से ई वकील। सही है जी। अब क्या हो रहा है, आपने मोबाइल के थ्रू इन वेबसाइट से कोई भी चीज खरीदी, पर देखो अमेजॉन के पास अपनी तो कोई गोडाउन में गुड्स ही नहीं है। अमेजॉन ने क्या करा, पीछे बहुत सारे लोगों को कॉन्टैक्ट में लिया और उनको अपने क्या बना लिए, सेलर। यानी ये लोग अमेजॉन के थ्रू आपको सेल कर रहे हैं और आप जो पैसा देते हैं वो अमेजॉन को देते हैं और अमेजॉन इनको वापस दे देता है। सो दो बातें हो रही है ना, सेल हो रही है और यहां हो रहा है सेल ऑफ गुड्स, और ई वकील पे क्या हो रहा है, सेल ऑफ सर्विस। तो डॉक्टर हैं, लॉयर हैं, सीए हैं, अलग अलग साइट्स हैं। ई वकील पे तो ऑब्वियसली लॉयर होंगे, ये सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, आपको चाहिए, आप इनको पैसा देते हैं, आगे इधर पैसा जाता है। अब गवर्नमेंट कहती है इतने सारे, इनको वर्ड बोल दिया हमने सेलर, इनको कहां ढूंढते फिरेंगे, हिंदुस्तान में कहां बैठे हुए हैं, बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारी सर्विसेज हैं, बहुत सारे गुड्स हैं, सबको इनकम tax लगना चाहिए, पर कहां पकड़ूं इनको? गवर्नमेंट ने बोला इनको पकड़ते हैं, e commerce operator. So the government comes up with e commerce operator, and e commerce operator जो भी पेमेंट करेगा to the seller who are selling goods और सर्विसेज, क्या क्या बेच रहे हैं, या गुड्स बेच रहे हैं या सर्विसेज बेच रहे हैं through their e commerce website, through their mobile app, जो भी आप बोलें। ये कहता है सेलर का रेजिडेंट होना जरूरी है अगर TDS 194 में कटेगा। ऑब्वियसली सेलर सोचो, इंडिया इमेजिन करो, सारे इंडिया में घूम रहे हैं, इंडिया में सेलर हैं और उनके ऊपर इनकम tax गवर्नमेंट को कटवाना है। लेकिन ये जो ई कॉमर्स ऑपरेटर है ये रेजिडेंट भी हो सकता है, नॉन रेजिडेंट भी हो सकता है, रेजिडेंट भी हो सकता है, बायर नॉन रेजिडेंट भी हो सकता है। सोचो यूएसए में से किसी ने फ्लिपकार्ट की वेबसाइट से इंडिया में से कुछ चीज खरीदी, हम तो इंडियन वाले की इनकम पे tax ले रहे हैं ना, तो हम कहते हैं आप रेजिडेंट हो, अमेजॉन नॉन रेजिडेंट है जैसे, फ्लिपकार्ट रेजिडेंट हो गया, हो सकता है ई वकील भी रेजिडेंट है। ये जो पेमेंट कर रहे हैं, गवर्नमेंट कहती है ग्रॉस अमाउंट। अब सपोज करो आपने अमेजॉन पे दस हजार की चीज खरीदी है इन भाई साहब की, ये बैठे हैं गुजरात में कहीं पर मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, बर्तन मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, आप बर्तन खरीद रहे हैं वेबसाइट पे जाके। अब अमेजॉन क्या करेगा, इसमें से अपनी कमीशन सपोज करिए हजार रुपए काटा और नौ हजार रुपया इसको भेज दिया।
लेकिन बेटा जब ये अपना बिजनेस इनकम निकालेगा, ये तो यहां दस हजार रुपए लेगा ना, इसकी सेल तो दस हजार की हुई, इसने अमेजॉन को हजार रुपया कमीशन दी। अब गवर्नमेंट कहती है TDS कटेगा ग्रॉस अमाउंट पे, on the gross amount at the rate of one percent. कितना? ज्यादा नहीं कटवा रहे, वन परसेंट। परंतु इसका पैन नंबर चाहिए बेटा, इसका पैन नंबर चाहिए किसका? सेलर का। और अगर नहीं आया, अगर नहीं आया तो रेट आपको मैंने बताया था, पर अंडर 194 ओ रेट 20% नहीं है। अगर पैन नंबर नहीं आया तो रेट क्या है? तो चलो देखें रेट क्या है, मैंने करवाया हुआ है, एक बार जाके चेक कर लेते हैं। देखो जब हमने करा था 206 AA, मैंने बोला था जब 194 ओ करेंगे तो देखेंगे मैक्सिमम 5% अगर पैन नंबर नहीं दिया, वैसे 20 हो जाता है, पर under 194 O if no PAN, if no PAN then the rate becomes 5%, else it is 1%। तो चलिए एक तो ये हो गया। So the government is now catching hold of e commerce operator, और इनको बोला गया ई कॉमर्स पार्टिसिपेंट। क्या बोला गया बेटा? E commerce participant, e commerce operator, और इसको नाम दिया गया बायर। सो मैं लास्ट टाइम बोलूंगा, बायर में भी रेजिडेंट और non resident, e commerce operator में भी रेजिडेंट और नॉन रेजिडेंट, पर 194 आई की एप्लीकेबिलिटी के लिए क्या चाहिए? ई कॉमर्स पार्टिसिपेंट का रेजिडेंट होना, और ग्रॉस अमाउंट पे एक परसेंट TDS कटेगा। और अगर पैन नंबर नहीं आया किसका? सेलर का, तो सेलर कौन हुआ? ई कॉमर्स पार्टिसिपेंट बोलेंगे उसको, तो रेट हो जाएगा पांच परसेंट। चलो अब एक और बात, कई बार क्या होता है, कई बार क्या होता है, आ, ये जो बायर हैं ये डायरेक्ट पेमेंट सेलर को कर देते हैं, यानी मिले थे फ्लिपकार्ट पे पर बाद में पेमेंट कर दी डायरेक्ट। ऐसा फ्लिपकार्ट ने अलाउ किया या कोई और छोटा प्लेटफॉर्म है जो अलाउ कर देगा, सारे तो फ्लिपकार्ट जितने बड़े नहीं होते। तो अगर कोई ऐसी वेबसाइट है जिसके थ्रू आप सामान खरीदते हैं पर वो बायर को बोलता है डायरेक्ट पेमेंट सेलर को करो और फिर सेलर इसको कमीशन देता है। अब ऐसे केस में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कहती है 194 आई लगेगा। आप ये मान लीजिए कि ये पेमेंट डायरेक्ट नहीं गई, इनके थ्रू गई, और अब इन पे भी फ्लिपकार्ट को TDS काटना ही काटना है। सो बी वेरी केयरफुल कि अगर sale through e commerce operator हुई है, चाहे पेमेंट ई कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू हुई या डायरेक्ट हुई, इस पे तो ई कॉमर्स ऑपरेटर को TDS काटना ही काटना है। Now let's go and read this from our module. Module के कौन सा पेज है? पेज नंबर है 93। आ जाओ। अब यहां पर क्या करेंगे, देखो सबसे पहले यहां पर ये सारी बातें मैंने लिख दी हैं। ये आ गया वर्ड ई कॉमर्स ऑपरेटर, ये आ गया वर्ड बायर, और ये आ गया वर्ड ई कॉमर्स पार्टिसिपेंट। मैंने कहा ये सेलर ऑफ गुड्स और सर्विसेज दोनों बातें हैं। पेमेंट इनके थ्रू हो रही है, ग्रॉस अमाउंट पे एक परसेंट है, यहां लिख सकते हो if no PAN by seller.
then 5%. और अगर payment is directly made TDS is still deductible, ये डिडक्ट होगा at the time of credit और पेमेंट which ever is earlier. अब बेटा एक एक्सेप्शन दी गई है, वो क्या है देखो, कहते हैं अगर ये ई कॉमर्स पार्टिसिपेंट जो है ये इंडिविजुअल या HUF है और उसका gross amount of sale through e commerce operators is less than और equal to 5 lakhs in the year and उसने अपना पैन और आधार ई कॉमर्स ऑपरेटर को दे दिया तो कोई TDS काटने की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। अब इसको थोड़ा सा डिटेल में समझेंगे, रीडिंग करेंगे, आपको पता ही है। आइए, सेल ऑफ गुड्स और provision of services of an e commerce participant, क्या लिखेंगे यहां पर? सेलर, नोट करते जाओ बेटा, रिवीजन में काम आएगा। कल को तुम बोलोगे सर ने तो कराया ही नहीं, खाली नोट्स होते हैं ना, फिर गड़बड़ लगती है कि सर ने तो कराया नहीं, इसलिए मेरे साथ साथ अंडरलाइन करा करो। तुम खुद मानोगे कि जब अंडरलाइन करते हो ऐसा लगना शुरू हो जाता है कि करा हुआ है, है ना। और रिवीजन के समय लगता है हाँ हाँ ये तो करा हुआ है, खाली कागज देखोगे तो टेंशन हो जाएगी, करा ही नहीं है। हम्म, e commerce participant means a person resident in India selling goods or providing services including digital products through digital or electronic facility. Services include fees for technical service or professional fees. Is facilitated by an e-commerce operator. So एक वर्ड आ गया पार्टिसिपेंट, मार्क करते जाओ क्या क्या याद रखना है। एक वर्ड आ गया ऑपरेटर। चलो, e-commerce operator means a person who owns, operates or manages digital or electronic facility or platform for electronic commerce. Through its digital or electronic facility or platform, such e-commerce operator shall, at the time of credit or payment, whichever is earlier, deduct TDS at the rate of 1% of the gross amount. और वहां लिख लो नो पैन, आप तक याद हो गया कितना है, 5%। अब बेटा, for the purpose of this subsection, any payment made by a purchaser of goods or services directly to e-commerce participant seller for sale of goods or services facilitated by e-commerce operator, it shall be deemed to be the amount credited or paid by e-commerce operator to e-commerce participant and shall be included in the gross amount of such sale or service for the purpose of deduction of income tax under this section. मतलब उस पे भी TDS काटना पड़ेगा। अब बेटा, then इसे subsection 2, no TDS shall be deductible. ये ध्यान से पढ़ते हैं भाई, कब नहीं कटना TDS। From any sum credited or paid or likely to be credited or paid to the account of e-commerce participant being an individual or HUF, where the gross amount of such sale or services or both during the year is less than or equal to 5 lakhs and such e-commerce participant has furnished his PAN or Aadhaar number to the e-commerce operator. Okay, so वही वाली बात होगी, 5 लाख से कम। नाउ ध्यान से, notwithstanding anything contained in part B of this chapter, यानी other.
other sections, other sections, part B of this chapter, जितने बाकी सेक्शन है, notwithstanding anything contained in other sections, मतलब ये सेक्शन 194 ओ बाकी सेक्शंस को क्या कर रहा है, ओवरराइड कर रहा है। इसका मतलब क्या है देखो, he says a transaction in respect of which tax has been deducted or which is not liable to deduction under subsection 2, tax has been deducted under subsection 1 or not liable for tax deduction under subsection 2 shall not be liable for tax deduction under any other provision of this chapter. ये क्यों ऐड करा? अच्छा सुनो, एक चीज बताओ, एक डॉक्टर है, ठीक है जी, वो ई कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू पेशेंट को एडवाइस दे रहा। पेशेंट ने पैसा दिया चालीस हजार रुपया, एक और पेशेंट ने पैसा दिया तीस हजार रुपया, एक और पेशेंट ने पैसा दिया सत्तर हजार रुपया, यानी डॉक्टर को पूरे साल एक लाख चालीस हजार रुपया आया। अब ये इंडिविजुअल है, डॉक्टर रेजिडेंट है, पांच लाख से कम है, तो इस पर तो TDS कटना ही नहीं है 194 ओ में, तो अंडर सेक्शन 194 ओ कोई TDS नहीं कटना। अब मुच्छड़ मारा, मुच्छड़ के दो तीन खाई मेंटोज, दिमाग की बत्ती जग गई, और मुच्छड़ क्या कहता सुनो, कहता भाई ठीक है 194 ओ में मत काटो, परंतु इस पे तो 194 जे में TDS कट रहा है, इस पे भी कट रहा है, वहां लिमिट कितनी है तीस हजार, तो भाई TDS काटो, फिर 194 जे में काटो, ओ में नहीं कट रहा। तो, तो गवर्नमेंट ने कहा ऐसे तो फिर यही लड़ते रह जाएंगे भी ओ जे जे ओ ओ जे। तो गवर्नमेंट ने कहा छोड़ो, अगर वो ओ में आ गया, चाहे उस पर TDS नहीं कटा अंडर सबसेक्शन 2 इस केस में, अब ये 194 जे में नहीं जाएगा, इस पे TDS 194 जे में नहीं कटेगा, because 194 O subsection 3 says notwithstanding anything contained in other sections of this chapter. अच्छा, अब लास्ट में क्या कहता देखो, कहता the provisions of this subsection shall not apply to any amount or aggregate of amounts received or receivable by an e-commerce operator for hosting of advertisements or providing any other service which are not in connection with sale referred to in subsection 1. ये क्या कह रहा है नाउ, इसमें मेरे को आपको थोड़ा बहुत समझाना पड़ेगा। आप ये समझें, ये ई कॉमर्स ऑपरेटर ने अगर आगे से दस हजार रुपए कलेक्ट करे।
और आपको 9,000 रुपये दिए, ना प्लीज अंडरस्टैंड, ये जो 1000 रुपया है एक तरीके से from the seller to the e commerce operator commission है। ये कमीशन है, डिस्काउंट है, मैं डिबेट नहीं कर रहा हूं इस पे। अगर TDS कटना होगा तो वो 194H में कटेगा, ये 194O में आता ही नहीं है। हम तो सिर्फ यहां कह रहे हैं कि ये 10,000 पे TDS कटेगा by the e commerce operator. ये जो कमीशन दे रहा है उसकी डिबेट यहां नहीं करेंगे, और वैसे भी ये फाइनल लेवल का पॉइंट होएगा, इसको छोड़ दीजिए। हाँ, एक बात और, कई बार ये कहते हैं कि हम एडवर्टाइजमेंट रन करते हैं। अब जैसे मैं बर्तनों की दुकान है, मैं कहता हूं अमेजॉन पे इतने सारे लोग बर्तन बेच रहे हैं तो मेरे बर्तन कौन देखेगा? तो अमेजॉन कहता है ओके, हम अपने यहां पर एडवर्टाइजमेंट डिस्प्ले करते हैं, आप हमें 30,000 रुपए उस एडवर्टाइजमेंट के दे दो। उन्होंने सिर्फ ये क्लैरिफाई करा है कि ये पैसा 194O में नहीं आ रहा, ये तो वैसे ही नहीं आ रहा था, पर मेरे हिसाब से क्लैरिफिकेटरी है कि ये ई कॉमर्स ऑपरेटर के TDS लायबिलिटी में वैसे ही नहीं आ रहा है क्योंकि पेमेंट तो ये कर रहे हैं। अगर किसी और सेक्शन में इस पे TDS कटना है तो कटेगा, ये 194O में नहीं आएगा और इस पे कोई Exemption 194O में नहीं है, और ये एडवर्टाइजमेंट का पैसा है तो 194C में जा सकता है, Works Contract में जा सकता है। चलो अब we look at a few simple illustrations for you जो आपके लेवल पे पेपर में आ सकती हैं। Mister X is a is manufacturing utensils in a village near Chandigarh. Spelling, हाँ, he becomes a supplier on Amazon. अच्छा, Amazon non resident है, and Flipkart, Flipkart is a resident, and Super Sale, Super Sale को भी रेजिडेंट है। ये तीनों ई कॉमर्स ऑपरेटर्स हैं और इसके थ्रू मिस्टर एक्स जो हमारा सेलर होगा या ई कॉमर्स पार्टिसिपेंट होगा वो बेच रहा है गुड्स। कहता है as per terms of contract with Amazon and Flipkart, the money will first be credited to the accounts of the platform providers and then after deducting agreed consider commission will be paid to him. तो यहां पैसा पहले अमेजॉन के पास जाएगा फिर एक्स के पास आएगा। As per terms of agreement with Supercell, the buyer will directly pay the money to X and then X will transfer the commission to Supercell. तो यहां पैसा X के पास आएगा और वो कमीशन देगा। ये अलग अलग एग्रीमेंट्स हैं। पहली situation, Mister Y from Mumbai buys utensils through Flipkart. ये रेजिडेंट हो नॉन रेजिडेंट हो डजेंट मैटर। फ्लिपकार्ट रेजिडेंट हो नॉन रेजिडेंट हो डजेंट मैटर। किसका रेजिडेंट होना जरूरी है? एक्स का रेजिडेंट होना जरूरी है। और ये सारी इलस्ट्रेशंस एक्स के बारे में। The money is first credited to Flipkart account on first December and then after deducting 2% commission Flipkart pay, pays 9800 to X on 3rd January. Assume aggregate sale from all platforms is more than 5 lakhs. तो अब हम बोलेंगे फ्लिपकार्ट को फ्लिपकार्ट को जब वो मिस्टर एक्स को मनी भेज रहा है, दिए उसने 9,800 है, पर ग्रॉस अमाउंट जो है, ग्रॉस अमाउंट जो है वो है 10,000, और इस पे 1% TDS कटेगा अंडर सेक्शन 194O। कौन काटेगा? फ्लिपकार्ट काटेगा। और कब काटेगा? कब? At the time of credit और at the time of payment, whichever is earlier, यानी 112। चलो again Y from Mumbai buys utensils worth through Amazon. अब यहां पर ये रेजिडेंट, ये नॉन रेजिडेंट हो गया। ऊपर वाला एग्जाम्पल में Flipkart of course was a resident. हालांकि मैं क्या दिखा रहा हूं इन दो एग्जाम्पल में और कोई डिफरेंस नहीं मिलेगा आपको। द ओनली डिफरेंस इज किसके थ्रू बेचा, वो रेजिडेंट प्लेटफॉर्म है या नॉन रेजिडेंट है, डजेंट मैटर, है ना। यूएसए में बैठा कोई अमेजॉन के थ्रू गुजरात के सेलर से खरीद रहा है तो अमेजॉन को गुजरात के सेलर को पेमेंट करते समय TDS काटना है, नहीं काटेगा तो अमेजॉन को हम बोलेंगे हम देश में तेरे को काम नहीं करने देते। कई बच्चे पूछते हैं सर आप अमेजॉन को कैसे बोल सकते हो, वो तो अमेरिका में बैठा है। अरे भाई काम तो इंडिया में हो रहा है, चाइनीज की ऐप्स बैन नहीं कर दी गवर्नमेंट ने, वो जो मर्जी करी जाए, हमारा देश है, हमारा इलाका है। हाँ जी, बाकी सारा is exactly the same, so answer is same. TDS कटेगा इस बार ऑब्वियसली अमेजॉन काटेगा। अब कहते हैं mister Y a non resident from USA buys goods through either Flipkart और अमेजॉन। अब मैं क्या सिखा रहा हूं कि ये रेजिडेंट हो या नॉन रेजिडेंट हो डजेंट मैटर, ये रेजिडेंट हो या नॉन रेजिडेंट हो डजेंट मैटर, किसका रेजिडेंट होना जरूरी है? एक्स का, and answer remains the same. चलो तीन बातें क्लियर होगी। अब mister Y from Mumbai buys utensils worth 10,000 through super sale, the money is paid directly to Mr. X on 1/12 and then 2% is paid to super sale by X on 3rd January. अब क्या होगा इस केस में भी एज्यूम्ड कर लिया जाएगा, deemed payment, deemed payment by super sale to Mr. X and 194O लगेगा, 194O पे TDS कटेगा, at the rate of 1% कटेगा। और कब कटेगा? जब आप पेमेंट होगी, यहां पेमेंट हो गई है, क्रेडिट शायद बाद में करा, पेमेंट हो गई है ना। Mister X is a seller, अच्छा ये रेजिडेंट है, देखो सेलर रेजिडेंट है, sells utensils worth 150 through Flipkart, 250 through Amazon, 120 through Supersale. This being the total sales he made during the year, is there a liability to deduct TDS under section 194O? अब दिक्कत क्या है, ये जो 5 लाख की लिमिट है ये पर पर ई कॉमर्स ऑपरेटर है या aggregate from all e commerce operator है। Now when we read the section, उसने बोला 5 लाख की aggregate during a year, which means इन सबसे है। दिक्कत यह है फ्लिपकार्ट को कैसे पता अमेजॉन पे आपने कितनी सेल करी, और अमेजॉन को क्या पता फ्लिपकार्ट पे कितनी करी, या दोनों को क्या पता सुपर सेल पे क्या करी, या सुपर सेल को क्या पता वहां पर क्या करी। तो ये प्रैक्टिकल डिफिकल्टी आएगी, गवर्नमेंट को इस पर थोड़ा बहुत क्लैरिफिकेशन देना पड़ेगा, पर अभी के लिए हम बोलेंगे yes TDS is deductible because aggregate amount exceeds 5 lakhs during the year. ठीक बात होगी ना। अच्छा, एक बात और याद रखेंगे, ये सेक्शन बेटा ऐड हुआ है 1/10/2020 को, यानी 1/10 से पहले इन ट्रांजैक्शंस पे TDS नहीं कटता था। समझ में आ गई बात? सो ये वाली बात आप याद रखेंगे, 1/10/2020 को ये सेक्शन आया है। अब इसके बाद मैंने आपको बहुत सारे और इलस्ट्रेशंस दिए हैं, क्वेश्चंस दिए हैं आपके खुद के करने के लिए। इनको करो, इनको समझो, और अगर इनमें कोई डाउट आया फिर क्या करते हैं बताया मैंने तुमने, हाँ बिल्कुल व्हाट्सएप उठाओ और मेरे से डाउट्स पूछो।